So hello students, welcome back to our channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ BRL-001 overview of retailing के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फॉर एग्ज़ाम्स। यानी कि अभी जैसे कि आपको पता ही है जो हमारी डेट शीट है वो रिलीज़ हो चुकी है, ठीक है, एग्ज़ाम्स के लिए। और यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन है कि हम कहाँ से पढ़ें, ठीक है। कई बार क्या होता है कुछ स्टूडेंट्स नहीं कर पाते हैं स्टडी किसी भी रीज़न की वजह से, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो है वो टेंशन में रहते हैं कि हम मतलब इतना कम टाइम बचा है तो हम कैसे अपने स्टडी को करें, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल टेंशन फ्री होके आपको जो भी हमारे बीबी के स्टूडेंट्स हैं, बीआरएल का जिनका भी सब्जेक्ट है, ठीक है, आप इन नोट्स को पढ़ के आप ईजिली अपना जो एग्ज़ाम है आप उसको क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप जस्ट इन सॉल्यूशंस को रीड आउट करें, केयरफुली आप पढ़ें, क्वेश्चन जो बोला गया है एंड then answer जो बोला गया है आप उनको केयरफुली पढ़ें, रीड करें, लर्न करें, ठीक है। और जो भी डाउट्स एंड इश्यू होता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, कोई भी दिक्कत होती है, ठीक है। एंड स्टूडेंट्स अगर आपको इनका सॉल्व पीडीएफ अगर आपको बाय करना है तो आप मुझे सेम गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप ईजिली किसी भी, अ, लाइक, अ, कोई भी अगर क्वेश्चन है आप उसका स्क्रीनशॉट लेके पॉज करके आप ईजिली इनको एक, एक तरीके के जो नोट्स होते हैं ना वो आप अपने रेडी कर सकते हो, ठीक है। तो, अ, स्टूडेंट्स आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक वीडियो आपको देखना है। कोई भी डाउट्स होता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ, किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को बजाना ना भूलें। तो यहाँ पे स्टूडेंट इस पीडीएफ में आपको जो भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे ये हमारे प्रीवियस ईयर की क्वेश्चंस हैं जो कि मैंने विद सॉल्यूशंस यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, देखो मैं आपको एक इग्नू का सिस्टम बताती हूँ। जो इग्नू है, जो हमारे प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस होते हैं ना उसमें से काफ़ी क्वेश्चंस आपको रिपीटेड करता है, ठीक है। कैसे करता है रिपीटेड, देखो मैं अगर आपको ये बोलूँ, अगर आप ये सोच रहे हो कि हाँ मैम ने मुझे ये क्वेश्चंस दिए तो ये मेरे, अ, मतलब टू द पॉइंट, मतलब टू द जो वर्ड है वो आपका आएगा। देखो ऐसा नहीं होता है। हम क्या करते हैं, जो भी हमारे, अ, जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस होते हैं वो हम यहाँ पे लिखते हैं, then उनके सॉल्यूशंस यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। बस आपको क्या करना है, देखो क्वेश्चंस तो सेम वही रिपीटेड होता है, बट आपको बहुत ही केयरफुली क्वेश्चन को पढ़ना है। लेकिन कई बार क्या होता है, देखो जो इग्नू है ना, जो वर्ड्स होते हैं हमारे क्वेश्चन के वो हमारे आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन जो हमारा क्वेश्चन होता है वो हमारा सेम होता है, समझ रहे हो। ये नहीं है कि टू द पॉइंट आपका क्वेश्चन आएगा, आपके जो वर्ड्स होंगे वो आपके आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन आपका वही बोलेगा। आपको बहुत ही केयरफुली आपको पढ़ना है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है आपको एग्जामिनेशन में। बहुत ही इंस्ट्रक्शंस को देखते हुए, आपको क्वेश्चन को देखते हुए आपको बहुत ही ध्यान से अपने आंसर को to the point content wise कोशिश करें, कंटेंट वाइज आप अपने आंसर को लिखें और जो बोला गया है केवल उसी आंसर को लिखिए, कुछ भी अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
अब सेकंड पॉइंट में अगर मैं बात करूँ, कई बार क्या करते हैं स्टूडेंट्स वर्ड्स लिमिट, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन में, आपके असाइनमेंट्स में, तो वर्ड्स लिमिट को आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। मान लीजिए एज ए एग्जाम्पल अगर मैं आपको लूँ, क्वेश्चन वन आपका आया है वो आपका फाइव हंड्रेड वर्ड्स का है, ठीक है। आप कुछ स्टूडेंट्स क्या करेंगे, वो थाउजेंड थाउजेंड वर्ड्स में लिख रहे हैं, तो आपको ये चीज़ नहीं करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आप छः सौ सात सौ वर्ड्स आप कर दो, लेकिन उससे ज़्यादा मत बढ़ाओ, ठीक है। कई स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि मैं ज़्यादा लिखूंगी या ज़्यादा लिखूंगा तो मेरे ज़्यादा मार्क्स मुझे मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं करता है। डिपेंड करता है आपने आंसर क्या लिखा है, आपने कंटेंट वाइज आंसर आपने लिखा है या नहीं लिखा है, डिपेंड वो करता है, ठीक है। अब चॉइस आपकी है, आपको किस तरीके से आपको लिखना है। कोई भी अगर आपको डाउट्स होता है एग्जाम मतलब किस तरीके से लिखना होता है, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में या फिर आप डायरेक्ट मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे आपको लेके चलती हूँ, आपको बहुत ही ध्यान से आपको देखना है, आप इनको नोट डाउन कर सकते हैं। अगर आपको ये पीडीएफ बाय करना है या फिर अगर आपको इसकी हार्ड कॉपी चाहिए तो उसके लिए भी आप मुझे सेम गिवन नंबर पे ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ B R L zero zero one overview of retailing previous year की क्वेश्चंस है, ठीक है। प्रीवियस ईयर का जैसे स्टूडेंट्स ये हमारे जो जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगे जो आपकी काफ़ी ज़्यादा आने के चांसेस होते हैं, ठीक है, तो वो मैंने लिए हैं यहाँ पे।
सो, यहीं पे स्टूडेंट्स हमारा आज का वीडियो कंप्लीट होता है एंड I hope आपको स्टूडेंट्स वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से रिगार्डिंग जो भी डाउट्स एंड इशू होते हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं या फिर आप मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको इन सॉल्यूशंस की सॉल्व सॉफ्ट कॉपी या फिर अगर आपको इसकी हार्ड कॉपी अगर आपको चाहिए तो आप मुझे सेम गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को do like share and comment करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए और बेल आइकन को बजाना ना भूलें। सो स्टूडेंट्स, मैं प्रेरणा सिंह मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।